हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Edu Humsafar सफल सफलता की ओर। फ्रेंड्स, आज इस सेशन में लोग बिहार एसएससी सेकेंड इंटर स्तरीय एग्जाम यानी कि बीएसएससी द्वितीय इंटर लेवल एग्जाम के लिए यह किरण पब्लिकेशन के द्वारा वॉल्यूम टू प्रैक्टिस सेट आया हुआ है, जो कि यह जो प्रैक्टिस सेट है पूर्णतः बिहार एसएससी के न्यू पैटर्न पर तैयार किया गया, जो कि इसमें कुल पंद्रह प्रैक्टिस सेट दिया गया है, जो कि इस पंद्रह प्रैक्टिस सेट में से एक से छः तक को हम कवर करा दिए हैं। अगर अभी तक आप नहीं देखे हैं तो उसके लिए हम अलग से प्लेलिस्ट बना दिए हैं, आप मेरे चैनल पर चले जाइए और प्लेलिस्ट ओपन करके आप वहां से उसे जरूर लगा लीजिए, क्योंकि यह जो प्रैक्टिस सेट है जैसा एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है वैसा ही दिया गया, इस वजह से बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सभी सीरियस होकर तैयारी कीजिए, क्योंकि इतनी बड़ी बहाली बारह हज़ार प्लस जो वैकेंसी आई हुई है बिहार एसएससी सेकंड इंटर स्तरीय की, यह 2014 के बाद फिर 2023 में यह बहुत दिनों के बाद आई है। इस वजह से इस समय आप अच्छा से तैयारी कीजिए, इतना आप लोग अच्छा से तैयारी कर लीजिए कि इसमें एक सीट आप लोग अपना पक्का कर पाएँ, क्योंकि इतनी बड़ी बहाली बिहार में बहुत कम आती है। आइए देखते हैं, आज हम आपको मॉडल प्रैक्टिस सेट सात को कवर करने वाले हैं। इसका कवर करने से पहले अगर इसका pdf पाना चाहते हैं तो pdf पाने के लिए आप मेरे Telegram चैनल या whatsapp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। इसमें क्या है कि सबसे पहले समान अध्ययन का क्वेश्चन दिया गया, उसके बाद समान विज्ञान का क्वेश्चन दिया गया, उसके बाद मैथ्स का, उसके बाद रीजनिंग का दिया गया है। तो एक एक करके हम लोग देखते चलते हैं। तो आइए देखते हैं, शुरुआत करते हैं। समान विज्ञान का पहला क्वेश्चन दिया गया है, उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र भारत की प्रथम कैबिनेट में शिक्षा विभाग का प्रभार किसके पास था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। अगर आप लोग इसका आंसर पहले से जानते हैं तो आंसर को आप सभी कमेंट करते हुए चलेगा, उससे क्या होगा कि आप सभी का रिवीजन भी होता चलेगा। आप सभी कमेंट में ये अपना नंबर भी बताते चलिए कि आपका इस प्रैक्टिस सेट में कितना नंबर आ रहा है। उससे क्या होगा कि आप सभी उसमें अपना अनुमान लगा सकते हैं कि कितना इसका मैक्सिमम जा रहा है और कितना इसका मिनिमम जा रहा है। तो आइए देखते हैं, इसका आंसर देख लेते हैं क्या हो जाएगा कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जो स्वतंत्र भारत में प्रथम कैबिनेट बना था उसमें शिक्षा विभाग जो था उसका प्रभार किसके पास था? यह जो प्रभार जो था मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद के पास था। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा, जो कि मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद जो थे पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से दो फरवरी उन्नीस सौ अंठावन तक स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री के रूप में कार्य किए थे। वही क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि इनका मुख्य कार्य क्या था, तो इनका प्रमुख जो कार्य था भारत के पहले शिक्षा मंत्री के रूप में उन्होंने ग्रामीण गरीबों और लड़कियों को शिक्षित करने के जोर दिए थे। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया, अगला दिया गया कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उच्चतम न्यायालय को याचिकाएं या रिट जारी करने का शक्ति प्रदान की गई? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि भारतीय संविधान जो है उसमें किस अनुच्छेद में उल्लेख किया गया है कि उच्चतम न्यायालय या सुप्रीम कोर्ट जो है उसका याचिकाएं या रिट जारी करने की शक्ति प्रदान किया गया है। तो यह जो प्रदान जो किया गया अनुच्छेद बत्तीस में कहा गया है। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा। वही यहाँ देखो उच्चतम न्यायालय है तो अनुच्छेद बत्तीस हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ देगा कि उच्च न्यायालय के पास यह शक्ति किस अनुच्छेद के तहत है, तो उच्च न्यायालय को जो यह अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत ये पांच प्रकार के रिट जारी करने की शक्ति है।
इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया इनमें से कौन से विश्व की सबसे लंबी नहर है? बताना है इसमें कि सबसे विश्व की सबसे लंबी नहर इसमें से कौन सी है। तो देख लेते हैं पहला क्या दिया गया। तो पहला जो दिया गया है बीजिंग में हंगझाऊ ग्रांड नहर, यह कहाँ स्थित है? जो कि यह बीजिंग में हंगझाऊ ग्रांड नहर जो है विश्व की सबसे लंबी नहर है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा। जो कि यह न केवल दुनिया की सबसे लंबी जो कि कृत्रिम नदी या नहर है, बल्कि यह एक पर्यटक स्थल भी है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया कि निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति भोगरिया उत्सव मनाती है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि कौन सी जनजाति है जो भोगरिया उत्सव मनाती है? तो भोगरिया उत्सव जो मनाया जाता है यह भील जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। क्योंकि यही क्वेश्चन पूछ जाएगा यह भील जनजाति प्रमुख रूप से मुख्य रूप से कहाँ पाई जाती है? तो यह जो पाई जाती है मध्य प्रदेश में पाई जाती है। जो कि यह भील जो जनजाति होती है वो भोगरिया उत्सव जो होता है होली के त्यौहार से पहले मार्च के महीने में मनाया जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि निम्नलिखित में से किस कार्यक्रम से पहले गांधी इरविन समझौता पर हस्ताक्षर किया गया था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि गांधी इरविन समझौता जो है यह किस कार्यक्रम से पहले किया गया था? यह जो किया गया था द्वितीय गोलमेज सम्मेलन से पहले किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। क्योंकि यही क्वेश्चन पूछ देगा यह गांधी इरविन समझौता हुआ कब था? तो यह जो हुआ था पाँच मार्च 1931 को यह समझौता हुआ था। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया किसी लोक सेवक को निम्नलिखित में से क्या बनने की अनुमति नहीं है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो लोक सेवक जो होते हैं उन्हें क्या बनने की अनुमति नहीं होता? तो देख लेते हैं पहला देखिए केंद्रीय मंत्री के निजी सचिव जो कि बन सकते हैं। अगला किसी विश्वविद्यालय के उपकुलपति जो कि ये भी बन सकते हैं। तथा अगला दिया गया मंत्रिमंडल सचिव जो कि ये भी बन सकते हैं। तथा अगला दिया संसद, संसद जो है वह नहीं बन सकते हैं। जो लोक सेवक जो होते हैं वह संसद सदस्य नहीं बन सकते हैं। संसद सदस्य बनने से पहले उन्हें अपने पद से त्याग पत्र देना होगा। तो इसमें नहीं वाला ही बताना था, तो इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई? बताइए इसका राइट आंसर की क्या हो जाएगा। यहाँ जो पुस्तक दिया गया है इसमें मेगास्थनीज के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? यह जो लिखी गई पहला देगा नेचुरल हिस्ट्री तथा अगला देगा इंडिका। इंडिका जो है वह मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। जो कि अब मेगास्थनीज जो होते हैं वो भारत में कब आए थे? तो मेगास्थनीज जो होते हैं वह सेल्यूकस निकेटर के राजदूत बन के पाटलिपुत्रा में मौर्य राजा चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में बन के आए थे। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कि राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-2023 में बड़े राज्यों की सूची में किस राज्य ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। यह राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23 जो जारी किया गया उसमें बड़े राज्यों की सूची में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? तो सबसे शीर्ष स्थान पर जो केरल है। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया निम्नलिखित में से किस कार्य के मूल्य को राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल नहीं किया जाता? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसमें से किस कार्य का मूल्य जो है उससे राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल नहीं किया जाता है? तो यह जो नहीं किया जाता है वह गृहिणी के कार्य जो है उसकी जो गणना जो होता है राष्ट्रीय आय में गणना नहीं किया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। जो कि राष्ट्रीय आय जो होता है, राष्ट्रीय आय में केवल उन्हीं आर्थिक गतिविधियों को शामिल किया जाता है जिन्हें मुद्रा के रूप में मापा और अनुमानित किया जाता है। जैसे घरेलू काम करने वाली एक गृहिणी को राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाता है क्योंकि एक गृहिणी द्वारा की जाने वाली सेवा का आकलन आर्थिक रूप से नहीं किया जा सकता है, इस वजह से इसे शामिल नहीं किया जाता है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि निम्नलिखित में से कौन सी साहित्यिक कृति संध्याकर नंदी द्वारा रचित है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। संध्याकर नंदी के द्वारा इनमें से कौन सी पुस्तक लिखी गई है? यह जो लिखा गया रामचरित्रम या रामपाल चरित्र लिखा गया है। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा। क्योंकि यह पुस्तक जो है वो रामचरित्रम पाल राजा मदन पाल के शासन के दौरान संध्याकर नंदी के द्वारा संस्कृत में लिखी गई एक महाकाव्य कविता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया the last queen of Kashmir नामक उपन्यास के लेखक कौन है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। The last queen of Kashmir जो पुस्तक जो है या उपन्यास जो है इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक जो है राकेश कौल हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है Kaladan multi modal transit transport project K M T T P का लक्ष्य कोलकाता बंदरगाह को किस देश से जोड़ना है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि ये कालादान मल्टी मॉडल जो है, जो कि यह ट्रांजिट ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट जो है, इसका लक्ष्य जो है कोलकाता बंदरगाह को किस देश से जोड़ना है? तो यह जो है यह म्यांमार से है। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दशहरे के पूर्व को डैश के नाम से भी जाना जाता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि दशहरा जो होता है उसे और किस नाम से जाना जाता है? तो इसे विजयदशमी के नाम से भी जाना जाता है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया भारत से मयूर सिंहासन कौन लेकर गया था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। भारत से मयूर सिंहासन जो वह किसके द्वारा लेकर गया था? तो यह जो गया था वह नादिर शाह लेकर भारत से चला गया था। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। जो कि यह नादिर शाह कहाँ के रहने वाला था? तो यह ईरान के शासक नादिर शाह था, जो कि सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया और यहाँ के बहुमूल्य रत्न को अपने साथ ले गया तथा उसी समय यह शाहजहां के द्वारा बनवाया गया मयूर सिंहासन को अपने साथ लेके चला गया था। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि चावल की खेती को जाबो प्रणाली भारत के इनमें से किस राज्य में प्रचलित जल संचय की एक स्वदेशी विधि है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि चावल की खेती को जाबो प्रणाली जो है भारत के इनमें से किस राज्य में प्रचलित जल संचय की एक स्वदेशी विधि है? तो यह जो विधि जो है वह नागालैंड में है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया कि महेश भूपति और लिएंडर पेस ने किस वर्ष विंबलडन पुरुष युगल खिताब जीते थे? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि महेश भूपति और लिएंडर पेस जो थे वो विंबलडन पुरुष युगल में वह कब खिताब जीते थे? तो यह जो जीते थे यह उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में जीते थे। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया मंदाकिनी नदी डैश में अलकनंदा नदी से मिलती है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यह मंदाकिनी नदी जो है वह कहाँ पे अलकनंदा नदी से मिलती है? यह जो मिलती है वो रुद्रप्रयाग में मिलती है। इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। जो कि यह मंदाकिनी नदी जो है रुद्रप्रयाग में अलकनंदा से मिलती है, जो कि मंदाकिनी अलकनंदा की एक सहायक नदी है। वही यहाँ देगा देवप्रयाग। देवप्रयाग क्या है? तो देवप्रयाग में अलकनंदा नदी भागीरथी नदी से मिलती है और आगे गंगा नदी के रूप में बहती है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है निम्न में से कौन सी घटना 1905 में बंगाल विभाजन से पूर्व घटी थी? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि 1905 में बंगाल विभाजन से पूर्व इसमें से कौन सी घटना घटी थी? तो यह जो घटना जो घटी थी चापेकर बंधुओं द्वारा प्लेग कमिश्नर की हत्या। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा, जो कि 22 जून अठारह सत्तानवे ईस्वी को दामोदर बंधु हरि चापेकर और बालकृष्ण हरि चापेकर ने महाराष्ट्र के पुणे में ब्रिटिश अधिकारी डब्ल्यू सी रैंड और उनके सैन्य अनुरक्षक लेफ्टिनेंट आयरिस्ट की हत्या कर दिया था, जो कि पुणे की जनता रैंड द्वारा नियुक्त अधिकारियों और सैनिकों की बर्बरता से निराश थी। जो कि यह जो था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद भारत में उग्रवादी राष्ट्रवाद का यह पहला मामला था, जो कि 1905 में बंगाल विभाजन से पहले यह घटना हुआ था। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि निम्नलिखित में से किस अंतर्राष्ट्रीय मानवतावादी संगठन की स्थापना के लिए स्विट्जरलैंड व्यवसायी जीन हेनरी ड्यूनेट मुख्य प्रेरणा थे? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यह प्रेरणा जो थे इसका जो सही जो आंसर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति की स्थापना जो है यह किए थे। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा, जो कि यह हेनरी ड्यूनेट को यह 1901 में ये फ्रेडरिक पासी के साथ पहला नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया था, जो कि ड्यूनेट नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले विजेता बने थे। इसका जो आंसर हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन ये भी पूछ देगा कि रेड क्रॉस की अंतर्राष्ट्रीय समिति जो है इसकी स्थापना कब किया गया था? तो इसकी स्थापना जो है अठारह ईस्वी में किया गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया कि बुरही दिहांग निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि बुरही दिहांग जो है वह किस नदी की सहायक नदी है? तो यह सहायक नदी जो है ब्रह्मपुत्र नदी की है। इसका जो आंसर हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा। जो कि इस नदी का उद्गम कहाँ पे है? तो इस नदी का उद्गम जो है अरुणाचल प्रदेश में पूर्वी हिमालय जो कि पटकाई हिल्स जो स्थित है उसी के पास यह स्थित है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया जब किसी कार्य में आवश्यकता से अधिक लोगों लगे रहते हैं तो उसे किस नाम से जाना जाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जब कोई कार्य किया जाता है उसमें आवश्यकता से अधिक अगर लोग उसमें लग जाते हैं तो उसे किस नाम से जाना जाता है? तो यह जो जाना जाता है प्रच्छन्न बेरोजगारी के नाम से। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा, या इसी को छुपी हुई बेरोजगारी के नाम से भी जाना जाता है। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया ग्रीडा नामक लोक नृत्य इनमें से किस राज्य से संबंधित है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि ग्रीडा नामक लोक नृत्य जो है वह किस राज्य से संबंधित है? तो यह जो संबंधित जो है वो मध्य प्रदेश से। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि है कि यूएनईपी ने चैंपियनशिप ऑफ the earth पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि यूएनईपी ने चैंपियंस ऑफ the earth पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया है? तो यह जो सम्मानित जो किया गया पहला देगा जेसफिना बेलमोट जो कि किया गया है। अगला देगा फंडाको एलेन मैकार्थर जो कि इन्हें भी किया गया, तथा अगला दे जोस मेउअल मोल मोलर जो कि इन्हें भी किया गया। तो उपयुक्त में से सभी, इसका जो आंसर जो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया इनमें से कौन से ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो कहाँ से निकलती है? यह ब्रह्मपुत्र नदी जो निकलती है वो मानसरोवर सरोवर झील से निकलती है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। तो यह ब्रह्मपुत्र नदी जो है भारत में अरुणाचल प्रदेश राज्य में पहली बार प्रवेश करती है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह नारा किसने दिया था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, यह नारा किसके द्वारा दिया गया था? तो यह जो दिया गया था बाल गंगाधर तिलक द्वारा दिया गया था। इसका जो आंसर जगह एक नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है पृथ्वी की सतह पर चट्टानों के टूटने को डैश कहा जाता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। पृथ्वी की सतह जो है उसमें चट्टानों के टूटने को किस नाम से जाना जाता है? तो यह जो जाना जाता है अपक्षय के नाम से। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि उत्तर प्रदेश में बनारस डेयरी संकुल योजना की आधारशिला डैश द्वारा रखी जाती है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि उत्तर प्रदेश में बनारस डेयरी संकुल योजना की आधारशिला जो है वह किसके द्वारा रखी गई थी? तो यह जो रखी गई थी वह नरेंद्र मोदी के द्वारा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा रखा गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। यहाँ बताना कि यहाँ जो कथन दिया गया उसमें कौन सा गलत दिया गया है। तो देख लेते हैं। पहला दिया गया फिएट मुद्रा जो कि मनी जो है समान राशि के सोने या चांदी के समर्थन के बिना जारी की जाती है, जो कि सही है। अगला दिया मुद्रा गुणांक मनी मल्टीप्लायर जो है या आरक्षित मुद्रा या रिजर्व मनी और मुद्रा आपूर्ति मनी सप्लाई का अनुपात है, जो कि ये भी सही है। तथा आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया इस सावधि जमा में परिपक्वता के बाद या फिर परिपक्वता से पहले अर्थदंड के साथ ही पैसा निकाला जा सकता है, जो कि ये भी सही है। तथा अगला देखें वाल्ट कैश भी मुद्रा आपूर्ति मनी सप्लाई का एक हिस्सा है, जो कि यह जो दिया गया गलत दिया गया, तो इसमें गलत ही बताना था, तो इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया संसद के दो क्रमिक सूत्रों के बीच अधिकतम कितना अंतराल होता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? संसद जो होता है उसके दो क्रमिक सत्रों के बीच कितना अधिकतम अंतराल हो सकता है? यह जो हो सकता है छह माह का। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा, जो कि इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया? तो इसका उल्लेख जो है भारतीय संविधान के अनुच्छेद पचासी में यह कहा गया है कि संसद के दो सत्रों के बीच छह महीने से अधिक अंतर नहीं हो सकता है, जो कि इसमें यह भी कहा गया है कि राष्ट्रपति संसद के सत्र बुला सकते हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया तमिल समरदेव मुरुगन का पूजा समारोह के दौरान भक्तों द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य प्रस्तुत किया जाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तमिल समरदेव मुरुगन की पूजा जो है इस समारोह में किस भक्तों द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? यह जो नृत्य जो किया जाता है कावड़ी आटम किया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा, जो कि यह कावड़ी आटम जो त्यौहार जो है मुख्य रूप से तमिलनाडु के हिंदुओं द्वारा मनाया जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो दिया गया कि भारत के केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन निम्नलिखित में से कौन संभालता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि भारत के केंद्र शासित प्रदेश जो है उसका प्रशासन निम्नलिखित में से कौन संभालता है? यह जो संभाला जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया दिया गया है कि बत्तीस नंबर जो क्वेश्चन निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में तत्बोधनी सभा का गठन किए थे? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में तत्बोधिनी सभा की स्थापना जो है या गठन जो है किसके द्वारा किया गया था? यह जो किया गया था वह देवेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा किया गया था। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा, जो कि यह कब किया गया था? तो ये 6 अक्टूबर अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में देवेंद्रनाथ टैगोर ने तत्वरंजनी सभा की स्थापना की, जिसे कालांतर में तत्बोधनी या सत्य साधक सभा के नाम से भी जाना जाता है। जो कि इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य जो था धार्मिक पूछताछ को प्रोत्साहित करना और उपनिषदों के सार को प्रसार करना था। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिया गया निम्नलिखित में से किसे उत्तरापथ स्वामी की उपाधि दी गई है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि उत्तरापथ स्वामी की उपाधि जो है वह किसके दिया गया है? यह जो दिया गया है धर्मपाल को दिया गया। पाल वंश के शासक धर्मपाल को यह उपाधि दिया गया है। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा, जो कि अब धर्मपाल जो थे वो भागलपुर में विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किए थे। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया कौन से सबसे तेज मानव निर्मित वस्तु बन गई है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि सबसे तेज मानव निर्मित वस्तु इनमें से कौन बन गई है? यह पार्कर सोलर प्रोब जो है यह सबसे तेज मानव निर्मित वस्तु बन गई है। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण नहीं है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसमें से ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण इनमें से कौन सा नहीं है? तो देख लेते हैं। पहला M S office, M S office जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण नहीं है, तो इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा।
यह क्या होता है? तो एक ऑपरेटिंग सिस्टम एक सॉफ्टवेयर होता है जो कि कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर संसाधनों का प्रबंधन करता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि निम्नलिखित में से कौन से प्रसिद्ध लैंडमार्क भू चिन्ह जो है ऑन्टेरिया झील और एरी झील के बीच स्थित है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से कौन सा लैंडमार्क चिन्ह है जो कि ऑन्टेरिया झील और एरी झील के बीच स्थित है? तो यह जो स्थित जो है वह नियाग्रा प्रपात है। इसका जो आंसर जगह एक नंबर हो जाएगा, जो कि यह नियाग्रा जलप्रपात कहाँ पे है? यह जो संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में चौदह वर्षों से कम उम्र की लड़कियां और 18 वर्ष से कम उम्र के लड़की लड़कों के विवाह पर रोक लगाने वाला कौन सा एक्ट या अधिनियम पारित किया गया था? तो यह जो अधिनियम जो पारित किया गया था वह शारदा एक्ट पारित किया गया था। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा, जो कि इसके प्रयोजक जो थे हरिविलास शारदा थे, इसलिए इसे शारदा अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि भारत में पाषाणकालीन शिला चित्रकारी कहाँ पाई जाती है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ भारत में पाषाणकालीन शिला जो है वह चित्रकारी कहाँ पे पाई जाती है? तो यह जो पाया जाता है यह भीमबेटका में पाया जाता है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा, जो कि यह भारत में मानव जीवन की शुरुआती निशान और पाषाण युग के साक्ष्य प्रदर्शित करता है, जो कि यह कहाँ पे स्थित है? तो यह भीमबेटका जो है वो मध्य प्रदेश में स्थित है, जो कि यूनेस्को का विश्व धरोहर स्थल भी है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि वनडे विश्व कप में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले कौन बन गए हैं? तो यहाँ जो ऑप्शन जो दिया गया है ऑप्शंस के हिसाब से ग्लेन मैक्सवेल हो जाएंगे। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा, क्योंकि यह कहाँ के रहने वाले हैं? तो ये ग्लेन मैक्सवेल जो है वह ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि निम्नलिखित में से कौन साइमन कमीशन का सदस्य नहीं थे? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ साइमन कमीशन दिया गया जो कि इसमें से कौन सदस्य नहीं थे, तो देख लेते हैं इसमें कौन नहीं थे बताना है। तो पहला दिया गया हैरी लेवी लॉसन जो कि थे, अगला दिया गया जॉन साइमन जो कि ये भी थे, जो कि इन्हीं के नाम पे साइमन कमीशन रखा गया था, तथा अगला दिया क्लेमेंट इटली जो कि ये भी थे, तथा अगला दिया गया जेम्स ए स्कॉट जो कि यह जो थे नहीं थे। तो इसमें नहीं वाला ही बताना था, तो इसका जो आंसर जो जाएगा वो चार नंबर हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो चार नंबर हो जाएगा, जो कि यह क्या था? तो संवैधानिक सुधार के अध्ययन करने के लिए आयोग जो है 1928 में यह भारत में आया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो दिया है कि आगरा में ताजमहल का निर्माण किसने पूरा करवाया था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आगरा में जो ताजमहल जो है उसका निर्माण कब करवाया गया था? तो इसका निर्माण जो है सोलह सौ अड़तालीस ईस्वी में कराया गया था। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा, जो कि कौन करवाया था? तो इसका निर्माण जो है मुगल बादशाह शाहजहां के द्वारा सोलह सौ अड़तालीस ईस्वी में यह करवाया गया था।
आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि संविधान सभा का अनुच्छेद 23 और अनुच्छेद 24 निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार से संबंधित है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि अनुच्छेद 23 और अनुच्छेद 24 जो है भारतीय संविधान में यह अनुच्छेद किस मौलिक अधिकार से संबंधित है? तो इसका संबंध जो है यह शोषण के विरुद्ध अधिकार से है। इसका जो आंसर जगह एक नंबर हो जाएगा। जो कि अनुच्छेद 23 क्या कहता है? तो अनुच्छेद 23 जो है मानव के अवैध व्यापार और बेगार इसी तरह के अन्य प्रकार के बलात् श्रम को प्रबंधित करता है। वही अनुच्छेद 24 क्या है? तो अनुच्छेद 24 के अनुसार 14 वर्ष से कम आयु के किसी भी बच्चे को किसी कारखाने या खदान में काम करने के लिए किसी अन्य खतरनाक जो रोजगार में नहीं लगाया जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया निम्नलिखित में से किस लेखक ने ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक लिखा है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक जो है वह किसके द्वारा लिखा गया है? तो यह जो लिखा गया है खुशवंत सिंह के द्वारा लिखा गया है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कुमार कोम नौका दौड़ डैश उत्सव के दौरान सितंबर में वेम्बनाड झील में होने वाली सबसे प्रशांसिक नौका दौड़ है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि कुमार कोम नौका दौड़ जो होता है वह उत्सव जो होता है इसके दौरान सितंबर में वेम्बनाड झील में यह होने वाली सबसे प्रदर्शित नौका दौड़ है। तो यह जो है यह त्यौहार जो कौन सा होता है तो यह ओणम त्यौहार के उपलक्ष्य में यह केरल राज्य में मनाया जाता है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। जो कि आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि भारत में अलकनंदा नदी भागीरथी नदी में कहाँ मिलती है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि अलकनंदा नदी जो है भागीरथी नदी से कहाँ पे मिलती है? यह जो मिलती है वह देवप्रयाग में मिलती है। इसका जो आंसर जगह एक नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया है कि आईने अकबरी जो अकबरनामा पुस्तक का तीसरा खंड है डैश से संबंधित है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि आईने अकबरी जो पुस्तक जो है जो कि अकबरनामा पुस्तक का तीसरा खंड है जो कि यह किससे संबंधित है? तो यह जो संबंध जो है यह अकबर के प्रशासन से है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। जो कि यह अब्दुल फजल के द्वारा लिखित अकबरनामा जो है फारसी भाषा में लिखी गई थी। क्वेश्चन पूछा हुआ है कि अकबरनामा किस भाषा में लिखा गया है? यह फारसी भाषा में लिखा गया जो कि किसके द्वारा? तो यह अब्दुल फजल के द्वारा लिखा गया है, जो कि तीसरे मुगल सम्राट अकबर के शासनकाल का आधिकारिक इतिहास इस पुस्तक में लिखा गया है, जो कि इसका पहला खंड जो है अकबर के पूर्वजों से संबंधित है, वही दूसरा खंड जो है अकबर के शासनकाल में हुई सभी घटनाओं को दर्ज किया गया है, वही तीसरा जो है उसमें क्या कहा गया तो अकबर के प्रशासन का उल्लेख किया गया है। जो कि यह तीसरा को किस नाम से जाना जाता है तो आईने अकबरी के नाम से जाना जाता है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया दिया गया कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों की अनुपस्थिति में भारत के राष्ट्रपति का कार्यभार कौन संभालता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों की अनुपस्थिति में भारत के राष्ट्रपति का कार्यभार कौन संभालते हैं? यह जो संभालते हैं भारत के मुख्य न्यायाधीश। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना इनमें से किससे संबंधित है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो है वह किससे संबंधित है? तो इसका संबंध जो है वो एलपीजी कनेक्शन से है। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। जो कि यह प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो है इसकी शुरुआत कहाँ से किया गया था? तो इसकी शुरुआत जो उत्तर प्रदेश के बलिया से एक मई 2016 को इसकी उद्घाटन किया गया था, जो कि अब बीपीएल परिवारों को या एलपीजी कनेक्शन दिया जाता है। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि भारत उत्तर पश्चिम में डैश के साथ अपनी भूमि सीमा साझा करता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि भारत उत्तर पश्चिम में किसके साथ अपनी भूमि सी में सीमा जो है साझा करता है? तो यह जो साझा जो करता है अफगानिस्तान के साथ करता है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। जो कि यही क्वेश्चन पूछ देगा कि भारत जो है अफगानिस्तान के साथ कुल कितने किलोमीटर सीमा साझा करता है? तो यह जो करता है 106 किलोमीटर सीमा साझा करता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया 2011 के जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से भारत के सबसे साक्षर राज्य कौन सा है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 2011 के जनगणना के अनुसार इनमें से भारत के सबसे साक्षर राज्य कौन सा है? तो साक्षर राज्य जो सबसे जो है केरल है। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा। आगे जो क्वेश्चन देखते हैं, समान विज्ञान और गणित का क्वेश्चन दिया गया। देख लेते हैं समान विज्ञान का पहला क्वेश्चन क्या दिया गया। तो दिया गया निम्नलिखित में से क्या चट्टान बनाने वाली सिलिकेट खनिज का एक बड़ा समूह है जो भू प्रॉपर्टी के 50 परसेंट से अधिक का गठन करता है तथा कांच और सिरेमिक उद्योगों में व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि इनमें से क्या चट्टान बनाने वाले सिलिकेट खनिज का एक बड़ा समूह है जो कि भू प्रॉपर्टी के 50 परसेंट से अधिक का गठन करता है तथा कांच और सिरेमिक उद्योगों में व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। तो यह जो उपयोग जो किया जाता है वह होता है फेल्सपार होता है। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया निम्नलिखित में से कौन सी दो गैस पृथ्वी के वायुमंडल का मुख्य हिस्सा है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ कौन सा दो गैस है जो पृथ्वी के वायुमंडल का मुख्य हिस्सा है? तो यह जो मुख्य हिस्सा जो है नाइट्रोजन और ऑक्सीजन है। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा, जो कि नाइट्रोजन जो है वो अठहत्तर परसेंट वायुमंडल में पाया जाता है, वही ऑक्सीजन जो है वो इक्कीस प्रतिशत ऑक्सीजन जो है वायुमंडल में पाया जाता है। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कि अठारह सत्तावन में पहली बार खोजे गए झिल्ली बुध कोशिका कौन से है जिन्हें अक्सर कोशिका के ऊर्जा कारखाने के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि वे कोशिका के मुख्य ऊर्जा वाहक अणु एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एटीपी बनाने के लिए जिम्मेदार होता है। तो बताइए इसमें कौन एटीपी बनाने के लिए जिम्मेदार होता है? यह जो होता है माइटोकॉन्ड्रिया होता है, जो कि इसी को माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि लार में कौन सा एंजाइम मौजूद होता है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। लार में कौन सा एंजाइम मौजूद होता है, तो यह जो होता है इमाइलेज होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, जो कि लार में इमाइलेज होता है जिसे टाइलिन भी कहा जाता है, जो कि लार जो होता है इमाइलेज कार्बोहाइड्रेट को शर्करा जैसे छोटे अणुओं में तोड़ देता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया केंद्रीय डागमा के लिए सही क्रम चुने। यहाँ सही क्रम चुनना है तो इसका सही क्रम जो हो जाएगा इसका हो जाएगा डीएनए प्रतिकृति, एमआरएनए प्रतिलेखन और प्रोटीन स्थानांतरण हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कि एक गोलाकार दर्पण और पतली गोलाकार लेंस प्रत्येक में माइनस बीस सेंटीमीटर की फोकल लंबाई होती है, ऐसे परिदृश्य में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य होने की संभावना है। तो इसमें सत्य होने की संभावना जो यहाँ जो दिया गया है दर्पण उत्तल है और लेंस अवतल है, इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि निम्नलिखित में से कौन ऊंचाई के साथ बढ़ाया या घटाया जाता है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ ऊंचाई के साथ बढ़ाया या घटाया किसे जा सकता है, तो यह जो होता है स्थितिक ऊर्जा होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। क्योंकि स्थितिक ऊर्जा होता क्या है, तो किसी वस्तु में उसकी स्थिति या विकृति अवस्था के कारण जो ऊर्जा होती है उसे स्थितिक ऊर्जा कहा जाता है। वही क्वेश्चन पूछ देगा यह गतिज ऊर्जा क्या होता है, तो गतिज ऊर्जा जो होता है वस्तु की गति के कारण कार्य करने की क्षमता जो होता है उसे गतिज ऊर्जा कहते हैं, जो कि सदैव जो होता है वो धनात्मक होता है, पॉजिटिव होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि पृथ्वी का द्रव्यमान डैश होता है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि पृथ्वी का द्रव्यमान जो होता है कितना होता है, तो यह जो होता है छः गुने दस के पावर चौबीस किलोग्राम होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन एक बार पूछा हुआ है कि पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है, तो पृथ्वी का पलायन वेग जो होता है ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकेंड होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कि एक विद्युत उपकरण एक सेकेंड में एक हजार जूल ऊर्जा की खपत करता है, यदि यह एक घंटा चलता है तो इसके द्वारा खपत की गई बिजली की मात्रा क्या हो जाएगा। तो यहाँ दिया गया एक किलो वाट आवर बराबर कितना होता है, तो यह जो होता है छत्तीस लाख जूल होता है, जो कि प्रश्न में जो दिया गया एक सेकेंड दिया गया तो एक हजार जूल हो जाएगा। तो एक मिनट में एक हजार गुने साठ गुने साठ हजार जूल हो जाएगा। तो इसको निकालने पे क्या हो जाएगा, तो इसका जो हो जाएगा छत्तीस हजार जूल हो जाएगा। इसका जो आंसर जो हो जाएगा यह ए, एक इकाई बिजली की खपत करेगा अर्थात एक किलो वाट आवर विद्युत होगा। इसका जो आंसर जगह एक नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया दिया गया कि रेसिडिटी क्या है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्या रेसिडिटी दिया गया वह क्या होता है, तो रेसिडिटी जो होता है वो फैटी एसिड के ऑक्सीकरण करता है। इसका जो आंसर हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा। जो कि यह एक प्रकार की वसा होता है जो कि शरीर के लिए आवश्यक होता है, जो कि यह एक प्रकार का कार्बनिक अम्ल ही है जो कि संतृप्त अथवा असंतृप्त दोनों हो सकता है। इसका जो आंसर जगह एक नंबर हो जाएगा। सेचुरेटेड और अनसेचुरेटेड दोनों प्रकार का यह होता है।
आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कि यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल में असमान दूरी तय करती है तो उसे किस नाम कहा जाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। यदि कोई वस्तु जो है समान समय अंतराल में असामान्य दूरी तय करती है तो उसे क्या कहा जाता है? तो यह जो कहा जाता है असामान्य गति कहा जाता है। इसका जो आंसर जगह एक नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया निम्नलिखित में से कौन से जीव बहुविखंडन द्वारा प्रजनन करता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। कौन सा जीव जो है बहुविखंडन के द्वारा प्रजनन करता है? तो यह जो प्रजनन जो करता है प्लाज्मोडियम करता है। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। जो कि यही क्वेश्चन पूछ रहे हैं, यह प्लाज्मोडियम जो है वह किस संघ का जंतु है? तो यह प्रोटोजोआ संघ का जंतु है। जो कि यही क्वेश्चन पूछ रहे हैं, यहाँ हाइड्रा दिया गया। हाइड्रा कैसे करता है? तो हाइड्रा जो होता है मुकुलन द्वारा प्रजनन करता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया निम्नलिखित में से कौन सा शरीर कोशिका की दो परतों से बना होता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसमें से कौन सा शरीर है जो कोशिका के दो परतों से बना होता है? तो यह जो बना होता है हाइड्रा का। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा। जो कि यह निडेरिया संघ का जंतु है जिसमें अमर जीव भी कहा जाता है। याद रखिएगा हाइड्रा को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसे अमर जीव के रूप में जाना जाता है, जो कि इसमें प्रजनन का विधि में मुकुलन कहा जाता है। याद रखिएगा ये जो प्रजनन जिस विधि से करता है उसे मुकुलन विधि कहा जाता है तथा यह निडेरिया संघ का जंतु होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि निम्न में से किस मामले में किसी व्यक्ति के पास अधिकतम स्थितिक ऊर्जा होगी? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसमें से किस मामले में किसी व्यक्ति के पास अधिकतम स्थितिक ऊर्जा होगी? यह जो होगा छत पर बैठे हुए व्यक्ति जो है उनमें अधिक स्थितिक ऊर्जा होगी। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। इसका मुख्य कारण क्या होगा? तो इसका मुख्य कारण जो है स्थितिक ऊर्जा वस्तु के द्रव्यमान केंद्र से दूरी और गुरुत्वाकर्षण बल पर निर्भर करता है। इस वजह से स्थितिक ऊर्जा का मात्रक क्या होता है? तो इसकी स्थितिक ऊर्जा का मात्रक जो होता है जूल होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो दिया है कि विद्युत बल्ब के एक फिलामेंट द्वारा एक मिनट में 0.75 एम्पियर की धारा ली जाती है तो धारा के माध्यम से प्रवाहित होने वाले विद्युत आवेश की मात्रा ज्ञात कीजिए। तो यह जो इसका मात्रा जो हो जाएगा 45 कूलम्ब हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया पहले समूहों के तत्वों को कहा जाता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। पहले समूहों के तत्वों को किस नाम से जाना जाता है? तो यह जो जाना जाता है क्षार धातु के नाम से जाना जाता है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है क्योंकि कार्बन चतुर्थ संयोजक होने के कारण और उसके सह संयोजक बंध बनाने के कारण कार्बन क्या दर्शाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। यह कार्बन जो होता है चतुर्थ संयोजक बनाता है, कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। इसके कारण उसमें सह संयोजक बंध बनने के कारण कार्बन जो होता है वो क्या दर्शाता है? तो यह जो दर्शाता है वह श्रृंखला बंधन दर्शाता है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया डैश शायद जानवरों के सबसे बड़ा समूह है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि कौन सा समूह है जो जानवरों का सबसे बड़ा समूह है? तो यह जो समूह जो है वह आर्थ्रोपोडा है। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। जो कि आर्थ्रोपोडा जो है जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ है, जो कि इस संघ भी कई वर्गों में बटा गया है, जिसमें से कीट वर्ग सबसे मुख्य सबसे बड़ा वर्ग है।
आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया दिया गया उनहत्तर नंबर, निम्न में से गलत कथन का चुनाव करें। यहाँ जो दिया गया उसमें गलत का चुनाव करना है। तो पहला देखिए एन की पहली आयनीकरण क्षमता एम जी की पहली आयनीकरण क्षमता से कम होती है, जो कि सही दिया गया है। आगे देख लेते हैं, दिया गया एम जी की दूसरी आयनीकरण क्षमता एन ए की दूसरी आयनीकरण क्षमता से अधिक होता है, जो कि यह जो दिया गया गलत दिया गया है। तो इसमें गलत ही बताना था, तो इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है प्रतिध्वनि को कम करने के लिए ऑडिटोरियम की छतों और दीवारों को किससे ढका जाता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि प्रतिध्वनि को कम करने के लिए ऑडिटोरियम जो बनाया जाता है उसमें छतों और दीवारों को किससे ढका जाता है? यह जो ढका जाता है फाइबर बोर्ड से। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। तो यही क्वेश्चन पूछ देगा कि प्रतिध्वनि के लिए कितने मीटर की दूरी आवश्यक होता है, तो प्रतिध्वनि के लिए जो है सत्रह मीटर की दूरी आवश्यक होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया पॉलिश सतह पर प्रकाश की एक किरण सतह पर मिलने के बाद उसी माध्यम में लौटती है उसे कहा जाता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि पॉलिश सतह जो था उस पर प्रकाश की एक किरण सतह पर मिलने के बाद उसी माध्यम में लौटती है तो उसे किस नाम से जाना जाता है, तो उसे कहा जाता है परावर्तक कहा, परावर्तन कहा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। क्योंकि परावर्तन क्या होता है, तो परावर्तन जो होता है किसी चिकनी सतह से टकराकर प्रकाश के वापस लौटने की घटना को प्रकाश का परावर्तन कहा जाता है। फिर यही दिया गया यहाँ विवर्तन। विवर्तन क्या होता है, तो अवरोध अथवा छिद्र के तीक्ष्ण किनारों पर प्रकाश के आंशिक रूप से मुड़ने के विवर्त कहा जाता है। वही यहाँ दे गए अपवर्तन। अपवर्तन क्या होता है, तो जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने प्रारंभिक मार्ग से विचलित हो जाती है, उसी को अपवर्तन कहा जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो दिया गया कि विद्युत धारा को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि विद्युत धारा को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है, तो यह जो किया जाता है अमीटर का किया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। क्योंकि विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, तो विद्युत धारा का मात्रक जो होता है एम्पियर होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जाके दिया गया कि डैश एक थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर नहीं है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ जो दिया गया है इसमें से क्या है, एक थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर नहीं है, तो इसमें नहीं वाला बताना है। तो पहला देखो बेकेलाइट। बेकेलाइट जो है वह एक आरंभिक प्लास्टिक था जो कि थर्मोसेटिंग फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड रेसिन होता है, जो कि यह जो है यह फिनॉल के फॉर्मेल्डिहाइड से एलिमिनेशन प्रक्रिया पर बनता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा, जो कि यह नहीं है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि चौहत्तर नंबर क्वेश्चन दिया गया, सांस लेने की प्रक्रिया में डैश शामिल है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। सांस लेने की प्रक्रिया में क्या शामिल होता है, यह जो होता है प्रश्वसन और निश्वासन होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कि डैश में विसरण अत्यधिक तीव्र से होता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि इसमें विसरण जो होता है सबसे अधिक तेजी से होता है, यह जो होता है वो गैसों में होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा।
आज इतना ही रखते हैं। आगे जो क्वेश्चन है मैथ्स और रीजनिंग का क्वेश्चन है, जिसका सोल्यूशन जो आपको पीडीएफ में दिया जाएगा। पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे Telegram चैनल या whatsapp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन है जिससे जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। और वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।